स्वागत है दोस्तों आप सबका Shahid Azmi Live पर। बेहद महत्वपूर्ण जानकारी लेके आया हूं इस छोटी सी वीडियो में। बताऊंगा ICC ने विश्व कप के लिए अंपायरों और इसके अलावा ऑफिसर्स की नियुक्ति कर दी है। कौन कौन से अंपायर हैं, किस मुकाबले के लिए कौन सा अंपायर होगा, खास तौर से उद्घाटन मैच में किसे जिम्मेदारी सौंपी गई है और वो कौन सा अंपायर है जो बहुत बड़ा अंपायर है लेकिन इस बार वो पैनल में शामिल नहीं है, भारत से कौन अंपायर है, तमाम तरह की जानकारी इस वीडियो में आप सुनेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बता दूं, भारत के Nitin Menon और श्रीलंका के Kumar Dharmasena 5 अक्टूबर को इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले वनडे विश्व कप के पहले मैच में मैदानी अंपायर की भूमिका निभाएंगे, जबकि एंडी पाइक्राफ्ट मैच रेफरी होंगे। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी ICC ने आज शुक्रवार को इसकी घोषणा की है। ICC के अनुसार अहमदाबाद में होने वाले tournament के शुरुआती मैच में पॉल विल्सन टीवी अंपायर और Sharfuddoula Ibne Shaid चौथे अंपायर की भूमिका निभाएंगे। विश्व कप में कुल 16 अंपायर अपनी सेवाएं देंगे। इनमें ICC के Emirates Elite Panel के सभी 12 अंपायर और ICC Emerging Umpire Panel के 4 सदस्य शामिल हैं। Lord's में विश्व कप 2019 के फाइनल के लिए नियुक्त किए गए 4 अंपायरों में से 3 Dharmasena, Marais Erasmus और Rod Tucker इस सूची में शामिल हैं। केवल aleem dar जो पाकिस्तान के अंपायर हैं इस सूची से गायब हैं। उन्होंने इस साल मार्च में एलीट पैनल से इस्तीफा दे दिया है। ICC Elite Panel के 4 match referee Jeff Crowe, Andy Pycroft, Richie Richardson और श्रीनाथ विश्व कप में अपनी सेवाएं देंगे। लीग चरण के सभी मैचों के लिए अंपायर और मैच रेफरी की घोषणा कर दी गई है। सेमीफाइनल और फाइनल मैच के लिए अधिकारियों की घोषणा बाद में की जाएगी। विश्व कप के लिए नियुक्त किए गए अंपायर इस तरह हैं: Chris Brown, Kumar Dharmasena, Marais Erasmus, Chris Gaffaney, Michael Gough, Adrian Holdstock, Richard Illingworth, Richard Kettleborough, Nitin Menon, Ahsan Raza, Paul Reiffel, Sharfuddoula Ibne Shaid, Rod Tucker, Alex Wharf, Joel Wilson और पॉल विल्सन शामिल हैं। दोस्तों इसी तरह की जानकारी लगातार लेकर आता रहूंगा। हमारी बातचीत, हमारी रिपोर्ट पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।